नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल ऐप टॉक में। तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि जो भी Pinterest पे इमेजेस हैं, क्या उन पे कॉपीराइट आता है या नहीं आता है। देखिए, ये बहुत ही क्वेश्चन है, काफ़ी क्वेश्चन है लोगों का कि हम जो Pinterest की इमेजेस हैं क्या उसको youtube में use कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, कहाँ कहाँ पे हम उसको सर्च, अ, use कर सकते हैं। तो देखिए, इस तरह के काफ़ी क्वेश्चन हैं जिनका आंसर मैं आप लोगों को दूंगा। तो देखिए, जो भी Pinterest पे इमेजेस हैं, बेसिकली इमेजेस आती कहाँ से है पहले ये जान लेते हैं। ये इमेजेस भी कोई ना कोई डालता ही है। तो देखिए, कभी भी अगर हम कॉपीराइट की बात करें तो कॉपीराइट किस पे आता है? कॉपीराइट ये नहीं कि Pinterest की इमेजेस पे आ रहा है, कॉपीराइट होता है जिस पर्सन की इमेज है, क्या उसने उसका कॉपीराइट लिया हुआ है। तो पहले कॉपीराइट को समझना बहुत ही ज़रूरी है इस क्वेश्चन के लिए कि क्या Pinterest की इमेज पे कॉपीराइट आता है कि नहीं आता है। तो देखिए, हम सबसे पहले अभी हम Pinterest पे हैं, तो हम सबसे पहले देखते हैं कि Pinterest की इमेजेस। अब जैसे ये मेरी फर्स्ट इमेजेस है, मैं इस इमेज के अंदर गया, मैंने देखा तो योर पीएनजी ये नाम है जिनकी ये इमेजेस है। अब ये मैं यहाँ क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आपको ये खुल के आ जाएगा कि किसकी इमेज ये है। शेयर this pin, ये देखिए, ये देखिए your P N G dot com, इनकी ये इमेज है जो कि Pinterest पे थी, ठीक है। तो ये इसके ओनर जो है वो योर पी एन जी हो गए। चलिए नेक्स्ट इमेज देखते हैं। नेक्स्ट इमेज में हम गए, ये राइडर की इमेज है, इसको हम क्लिक करते हैं। चलिए देखते हैं। तो पीएनजी बैकग्राउंड, ये देखिए लड़के का फोटो भी इसमें है, तो ये इसका ओनर है। तो ये सब जो इमेजेस हैं, ये इमेजेस कहीं ना कहीं किसी ना किसी ने अपलोड की हुई होती हैं। तो कॉपीराइट जो है वो ये लोग आपको दे सकते हैं, ये नहीं है कि आपने इसकी कोई भी इमेज उठाई उस पर कॉपीराइट नहीं आएगा। तो देखिए दोस्तों, इस पर कॉपीराइट आ सकता है, ऐसा नहीं है कि इसकी इमेज पे कॉपीराइट नहीं आएगा। तो अगर youtube या कहीं पे भी आप इस इमेज को use करते हैं तो उस पर कॉपीराइट हमेशा आ सकता है और हो सकता है ना भी आए। ये इमेजेस भी Pinterest के सेम ही इमेजेस हैं जैसे बाकी आप गूगल से इमेज उठाते हैं, तो उन पर भी कॉपीराइट आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता है। तो कॉपीराइट आ सकता है, नहीं आ सकता, भी ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है कि सर किस केस में आ सकता है, किस में नहीं आ सकता है। तो देखिए, अगर आपने किसी की इमेज यूज़ की और वो चाहता है कि मैं इसको कॉपीराइट दूं, या उसको पता चल जाता है कि आप उसकी इमेज use कर रहे हो, तो वो आपको कॉपीराइट दे सकता है। अब ये उसके ऊपर डिपेंड करता है वो कॉपीराइट दे या ना दे। तो आप जब भी Pinterest की इमेज use करते हो, आप हमेशा देख समझ के करना कि आपको कॉपीराइट आ सकता है, इस पर कॉपीराइट आता है। कितने ही ऐसे लोग हैं जिनको कॉपीराइट आया है।
अब देखिए हमें पता कैसे चलता है कि यार हमारी इमेज कहाँ पे यूज़ हो रही है। आपको लगेगा कि यार मैं तो इमेज निकाल के यूज़ कर लूँगा, उसको कैसे पता चल, पता चलेगा। तो इसके भी बहुत ही ईजी तरीका है पता करने का कि लोग क्या करते हैं। एक तो गूगल पे जाके आप गूगल पे जो इमेज है इमेज सर्च कर लीजिए, उस इमेज पे को आप जैसे ही सर्च करोगे आपको पता लग जाएगा कि ये इमेज कहाँ कहाँ पे यूज़ हो रही है मेरी। जैसे आप उस पर सर्च करोगे आपको पता चल जाएगा और आप उन लोगों को कॉपीराइट भेज सकते हो। दूसरी एक और साइट है, चलिए उस साइट को भी मैं आपको दिखा देता हूँ। एक और साइट है, देखिए एक ये साइट है पिक्सी। तो ये पिक्सी साइट है, इस पे भी जाके आप ये पता कर सकते हैं कि मेरी इमेज कहाँ कहाँ पे यूज़ हो रही है। और जैसे आपको पता चलेगा, आप जैसे ये एक एग्जाम्पल दिया है दोस्तों, अगर इसके बारे में आपको वो डिटेल में जानकारी चाहिए होगी तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट जरूर कीजिएगा, ताकि मैं इस पर आपके लिए फुल वीडियो बना सकूँगा कि, कि किस तरह से इमेजेस का पता चलता है कि हमारी इमेज कहाँ पे यूज़ हो रही है। और जो भी डाउट आपके मन में इस इमेज इस वीडियो से संबंधित हो वो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालिएगा दोस्तों। और कोई भी इस तरह के वीडियो आपको पाने के लिए हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि नई नई वीडियो हम आपके लिए हमेशा लेके आते रहेंगे और जो भी आपके डाउट है उन सब पे क्वेश्चन पे आंसर हम करते रहेंगे। नमस्कार दोस्तों, धन्यवाद।